Hello and welcome guys, मैं हूं तस्खीर और आज की वीडियो में हम देख रहे हैं Israel attack on Al Aqsa mosque predicted by doctor Israr Ahmed 25 years ago। 25 साल पहले की प्रेडिक्शन कुछ ऐसा मुझे लिखा हुआ इसमें दिख रहा है। तो क्या प्रेडिक्शन की थी उन्होंने इस अटैक की? बहुत ही बुरा हुआ है जो भी हुआ है, नमाज़ पढ़ते हुए एंड जो मस्जिद पर अल अक्सा मस्जिद है वहाँ पर। चलिए इसमें क्या दिखाते हैं, देखते हैं क्या प्रेडिक्शन उन्होंने की थी वाकई में। Let's start it now.
فرش التراب يضمني.
आलम इस्लाम में से आलम अरब
अच्छा, 1995 का वीडियो है क्या?
उनके शिकंजे में जा चुका। क्यों बनाकर खड़े हुए हैं इसराइल को मानने के लिए और सरे तस्लीम खम करने के लिए? बहरहाल नोट कर लीजिए, आलम अरब जा चुका। कोई दिन की बात है, मैं सनसनी पैदा नहीं करना चाहता, लेकिन हालात और वाक़यात से निगाहें बंद करना भी कोई दानिशमंदी की बात नहीं है। यह अयोध्या की मस्जिद शहीद की गई, अभी ये एक बहुत बड़ा मज़ार जो है शहीद किया गया और उसके साथ कई मस्जिदें शहीद की गई। ये सब क्या है? ये मुसलमानों की नब्ज़ देखी जा रही है कि कोई गैरत और हमीयत नाम की कोई शय बाकी है।
ओ हो।
जैसे अल्लामा इकबाल ने वो नज़म लिखी थी अब्दुल कादिर रोहिला, रोहिला बड़ा जालिम जफाजू कीना परवर था, लेकिन ये कि उसने जो एक टेस्ट लिया था कि वो जो और औरतें हैं तैमूरी खानदान की, उनमें कोई रमक रह गई है? मालूम हुआ कि नहीं, कि गैरत नाम था जिसका, गई तैमूर के घर से, खत्म, गैरत निकल गई। इसी तरह अयोध्या की मस्जिद, अब चरार शरीफ, और ये कोई दिन की बात है कि अब मस्जिद अक्सा का नंबर आया के आया, उसके लिए पूरी तैयारियां हो चुकी हैं।
हो हो हो, बोला था भाई मैंने।
यरूशलेम का मशरकी हिस्सा खाली कराया जा चुका है, उसके अंदर अब पूरा तसल्लुत यहूदी कर रहे हैं। यहां तक कि आपके यासिर अरफात साहब ने भी कुछ ना कुछ जो है एहतजाज की बात की है, हालांकि अब तक हर बात मानकर मिनकार ज़ेरे पर था, लेकिन ये कि एक वक्त आता है आखिरकार उसे भी कुछ बोलना पड़ गया है। लेकिन यहूदी अब पीछे कदम हटाने वाला नहीं है। उनका थर्ड टेम्पल, तीसरी मर्तबा हैकल सुलेमानी तामीर होना है। नोट कर लीजिए, उनके लिए वो वही कुछ है जो हमारे लिए काबा है। उनके लिए हैकल सुलेमानी बिल्कुल वही हैसियत रखता है जो हमारे लिए काबा।
अच्छा,
वो हैकल सुलेमानी एक मर्तबा पहले नबूकदनेज़र के हाथों मिसमार हुआ, फिर सन 70 ईस्वी में टाइटस के हाथों मिसमार हुआ।
ओ हो
सन 70 के बाद आज 1995 में कितने बरस हो गए? पूरे 1925 बरस हो गए कि उनका काबा जमीन बोस पड़ा हुआ है।
अब तक तो उनका बस नहीं था, अब तो बस है कि नहीं? अब उनकी हुकूमत है कि नहीं? अब शाह हसन हो चाहे शाह हुसैन, उनके नौकर और चाकर हैं या नहीं? अब उन्हें डर किसका है? लिहाजा कोई दिन की बात है, मस्जिद अक्सा शहीद होगी और टेम्पल की तामीर शुरू होगी। ये तो बहरहाल एक नक्शा है। अगला नक्शा आपको बताना चाहता हूं, एक दूसरी तस्वीर है। ये तस्वीर है जमीनी, एक तस्वीर है आसमानी।
एंड अटैक हो गया,
वह मकरू व मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। उन्होंने अपनी सी तदबीरें की, अल्लाह ने अपनी तदबीर की, और जाहिर बात है अल्लाह की तदबीर से बेहतर तदबीर किसकी होगी?
किसी के नहीं।
चुनाचे यहूदियों की साजिशें उस वक्त भी नाकाम हुई थी या नहीं? जाहिर बात है, जाल हक व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका। लिहाजा ये आयतें दोनों ऐलान कर रही हैं कि यहूदियों की साजिशें बिल आखिर नाकाम होंगी और दीन हक का बोल बाला हो कर रहेगा। ये तो इन आयतों से जाहिर है। युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाह बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफिरून। युरीदून अन युत्फिउ नूर अल्लाह बिअफवाहिहिम वयाबल्लाहु इल्ला युतिम्म नूरहु वलौ करिहल काफिरून। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद-दीन कुल्लिही वलौ करिहल मुशरिकून। अल्लाह ने तो भेजा ही है अपने रसूल को इस फैसले के साथ और ये जिम्मेदारी और मिशन देकर कि जो दीन हक आपको देकर भेजा जा रहा है उसे गालिब कीजिए, नाफिज कीजिए, कायम कीजिए। इस मिशन के साथ भेजा जा रहा है। कुरान कहता है बबांगे दोहल, वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तन लिन्नासि बशीरन व नज़ीरा। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने नहीं भेजा है आपको मगर पूरी नौ इंसानी के लिए बशीर और नज़ीर बनाकर। तो जान लीजिए कि ये मकसद बेसत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतमाम कमाल उस वक्त पूरा होगा जब कुल आलम इंसानियत पर, कुल रूए अर्जी पर अल्लाह का दीन उसी तरह गालिब हो जाएगा जिस तरह के मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माअहू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन, उनके हाथों से, उनके ईसार से, उनकी कुर्बानियों से, जिनका नक्शा आपके सामने मौलाना खींच चुके हैं, उनके एसार, उनकी कुर्बानियां, उनकी मेहनत, उनकी जफाकशी, उनकी सरफरोशी, उनके जान तन मन धन लगा देने के नतीजे में जैसे उस वक्त गालिब हुआ था, कुल रूए अर्जी पर गालिब होगा, तब कहीं जाकर मकसद बेसत मोहम्मदी मुकम्मल होगा।
हाँ,
यही वजह है इकबाल ने कहा था, वक्त फुर्सत है कहाँ, काम अभी बाकी है, नूर तौहीद का इतमाम अभी बाकी है।
बाकी है।
लेकिन साथ ही खुशखबरी भी दी थी, ये चमन मामूर होगा नगमे तौहीद से, आएगा वो दौर, ये चमन मामूर होगा नगमे तौहीद से, लाज़मन आकर रहेगा।
ओके, सो ये थी तकरीर बाय डॉक्टर israr ahmed 25 साल पहले की, इसमें लिखी हुई आ रही है डेट 1995 की। तो कुछ हवाले से इन्होंने कुछ मस्जिदों के जो ख़त्म कर दी गई उनको बताया। उसके बाद बताया कि ऐसा दौर आएगा कि अल-अक्सा पर भी ऐसा कुछ होगा जो यहूदियों की तरफ से होगा अटैक वगैरह। तो वो आज हुआ है, हो चुका है एंड हम सबके सामने है, हम सबकी नज़रों के सामने है। जैसा कि उन्होंने बताया कि कुछ चीज़ थी उनकी जो इस पिक्चर में देखी, जो उनके लिए भी काबे के बराबर है जो वो मानते हैं, तो वैसा कुछ बनेगा या बनाने की कोशिश है, I don't know. जो भी है तो ऐसा कुछ चल रहा है या फिर होगा, कोशिश की जाएगी और ज़्यादा। तो जैसा कि इसमें बताया इन्होंने, अगर ये वीडियो इतना पुराना है और ये प्रेडिक्शन की थी उन्होंने कि हालातों को देखते हुए ऐसा ऐसा होने वाला है या फिर होगा आगे फ्यूचर में, तो वो चीज़ हो चुकी है। एंड प्रेडिक्शन I think सही था उनका, अगर इतने पुराने टाइम में उन्होंने किया हुआ था तो वो हालात बन रहे हैं I think. आप comment करके बताइए आपका इस सब के बारे में क्या कहना है, आप comment करके ज़रूर बताएं जो भी हुआ है। एंड बहुत ही गलत हुआ है मेरे हिसाब से तो। एंड आप भी बताएं, अपने व्यूज़ दें, क्या हुआ, क्या मसला, किस लिए। तो बस गाइस इस वीडियो में इतना ही। लाइक करके शेयर ज़रूर करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें, कोई भी क्वेश्चन या सजेशन हो comment करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care, signing.